तो आज हम Martエラ tire के बात करेंगे कैसे पढंडा कितना पढ़ना है क्या कि इंपोर्टेंट है पढ़ना चाहिए नहीं पढ़ना चाहिए जितने भी आपके सार हमेंश्चाउट हैं किसी के दू सवाल हर उसारो गभुण हैं कि अब बिना किसी डाउट के जैसे एक पुरानी कहावत है कि ऐसा नहीं कि आप क्वालिफाई नहीं कर सकते बिना निउस्पेपर पड़े लेकिन जो टोर बनता है भी नीईश पेपर जरूर पढ़ता है नुस्पेपर इस बारे लियूजिए बात करेंगे जिएस फूर में फाइदे मंद होता है फिर essay में होता है उसके बाद overall आपका understanding बहुत अच्छा होता है बहुत सारे ऐसे argument होते रहते हैं न्यूस्पेपर मेरी टॉरियल आते रहते हैं एक perspective आता है फिर दूसरा perspective आता है वो हमें एक चगे मंतली magazine में मिलता तो है काफी limited होता है क्योंकि जितनी भी मंतली magazine होती है वो newspaper से ही उठा के copy paste मारते हैं तो जो अगर हम newspaper से daily basis पढ़ते रहते हैं तो वो हमारा argument अच्छा होता चला जाता है जैसे कि मैं एक example होता हूँ तो 2022 कम लोग means लिक रहते हैं तो उस marks में अब बताओ सारे लोग मंतली magazine पढ़े कहां से लिखोगे newspaper की newspaper में क्या होता है न कि आपको manufacture कर सकते हो आप answer और जितने भी answer questions आते हैं मतलब mostly ऐसे directly नहीं आते यूप से मेंस में आप जाके उठा के देखो आपको manufacture करना पड़ता है सीधे सीधे नहीं आते कि यह बताओ बताओ पहले आते थे अभी थोड़ा सा में समझना पड़ता है तो अगर आपकी understanding अच्छी होती है तो आप आराम से लिख सकते हो तो newspaper से आपकी understanding बढ़ती है आपको perspective बढ़ता है आपको knowledge भीस पड़ता है आप aware होते हो आसपास की चीज़ों में क्या चल रहा है आपको personality डवलफ होता है उसके साथ साथ आपके लिए इंटर्वियों में काफी जाद अफ़ायदे मंद होता है क्योंकि आप aware होते हो आप linkages बहुत अच्छे से बिठा बाते हो तो यह important है क्या हमें money skip करना चाहिए मैंने आपको maior battle कि ऐसा नहीं कि लोग newspaper नहीं पड़तेखा लेकिन newspaper पड़ने से चीज़े आपकी आसा ब्याना हो जाती है तो newspaper मेरे हिसाआप से नहीं करना चाहिए बहुत सारे से टॉपर हैं वो शुरू में स्किप कर दिये थे में पिरी तक स्किप कर दिये लेकिन पिरी के बाद उन्हें निउस्पेपर उठाया और पढ़ा और अच्छे माकस है वह मैं बताऊंगा क्यों इंपोर्टेंट होता है कैसे पढ़ते हैं क्या चीजों का ध्यान रखना है कैसे आपको परूच करना काउन सा नियूस्पेपर बहुत ज्यादा सवाल होता है कोई भी पढ़़स हिंदु पढ़़ो इंदियान एक्सपरिस पढ़ बहुत पैस आपकी पास अमीर हो तो ता हिंदू पढ़ो मेरे जैसे गरीब हो तो इंदियन एक्सपरिस पढ़ लो पांश से पहले आपको syllabus अपना वो मैप करना है कि क्या कौन से related है GS1 में क्या क्या है GS2 में क्या GS3 में क्या है कि मालो land slide आ गया land slide कहीं पर हो गया let's say land slide सिक्क्य में हो गया और 20 लोग की जान चली गए अब वो आपने पड़ा अब यूप से नहीं बूचने जाएगा कि land slide क्यों हुआ causes क्या थे आप उसको use करोगे as example कि disaster इंडिया में कुछ आप बात कर रहे हो तो आपने एक्जामपल दे दिया land slide इंसिक्के तो वो चीज़ें आपको पता होगे कि land slide अगर आया है तो यह जीएस थिरी में मैं disaster management यूज कर सकता हूँ कोई attack हुआ है कुछ security से related है मैं G3 में add कर सकता हूँ कुछ NGO के बात हो रही है मैं G2 में कुछ self help group के बात हो रही है G2 में तो जब भी जब भी एक चीज़ ध्यान से सुनना कि जब भी आम newspaper पढ़ रहे हो तो newspaper का मतलब यह नहीं होता कि आप सारा news एक से पेस से लेके पूरा 15-20 पेस तक सब कुछ रट रहे हो नहीं एक editorial ऐसा नहीं कि model answer है सब कुछ इसमें आप रट लोगे पूरा याद हो जाएगा उसको एकदम रट लेना है नहीं एक editorial 2-3 point maximum एक छोटा सा article NGO के बारे में बस एक example यह essay approach करना होता है read newspaper like your reading as a ordinary person ऐसा नहीं कि आपने आपको push कर रहे हो कि नहीं मुझे बस UPSC के लिए पढ़ना है यूप हर एक चीज को UPSC से जोड़ रहे हो चोटा सा article है अरे उसको enjoy करो आम आदमे के तरीके से पढ़ो इतना force मत करो बहुत सारे तरीके होते हैं अब मंतली magazine से भी आपको चीज़ें मिलेंगी आप PT 365 पढ़ते हो में 365 पढ़ते हैं कोई भी मंतली magazine पढ़ते हो वहां से आपको चीज़ें मिलेंगी test series में मिलती हैं बहुत सारे sources बनते चले जाते हैं अभी at least newspaper जो आपको मिल रहा है उसको enjoy करो उसको पढ़ो and let it go force मत करो कि मुझे चीज़े याद क्यों नहीं आ रही है रात में जाके सोच रह है वो भी आपके शुरुआत में ऐसे ही थे तो इन सब चीजों से परेशान मत होगा करो कुछ stages है मैं भी आपको बताता हूँ कि कैसे newspaper में अप्रोच करना है सबसे पहला कि आपको slaves में आप करना आपको slaves पता होना चाहिए अच्छे से था कि आप direct link कर लो फिर अपने आपक पूरे नियूस को समझना है कि अगर आप मालो uniform civil court पढ़ रहे हो उसमें लिखा हुआ है कि tribal areas का क्या होगा तो आप सोचो ना यार कि मतब अलग-अलग tribes areas हैं अलग-अलग culture हैं तरीके अलग-अलग हैं अगर वो uniform हो गया तो वो कैसे survive करेंगे सोचो उसको वो चीज़े रट इसको decline करो तीन लग रहे हैं फिर दो घंटे 50 मिनट फिर दो घंटे 40 मिनट दो घंटे 30 मिनट दो घंटे 20 मिन ऐसे से स्लोली कोई भी चीज़ अगर हम improvement लाते हैं तो अपने आपको बहुत ज्यादा force नहीं करना है कि नहीं सब कुछ UPSC के लिए पढ़ना है आम आदमी के त द्धिचीवी लोग होते हैं पढ़ते हैं तो आप भी ऐसे पढ़ो चीज़ें समझो मतब आप जब question देखो कि argument आपको याद आ जाएगा मालो कहीं पर crisis हो गया मालो सुडान में crisis है पढ़ लिया अपने editorial basic idea मिल गया कि आप सुडान में crisis ऐसे ऐसे reason के वाज़ा से हो रहा है अब UPSPRI में क्या पूछता है कि अभी recently कहाँ पर crisis हुआ है सुडान आप तुरन देखते ही मार दोगे basic awareness ऐसे ही आ रहा है मालो याप को हो गया तो आप पूछता है कि कहाँ पर ये किसले news में थे अर्जंटीना में economic crisis थी बड़े-बड़े editorial आ रहे थे आप पढ़ रहे हो क क्या है USA का क्या रोल है कैसे चीज़े हैं वो simple पूछ ले कि अभी economic crisis कहा थी अर्जंटीना में थी या नहीं बस simple चीज़े पूछता है तो आप उसको enjoy करो force मत करो पहली चीज़ उसको copy का पेस्ट मत करो कि आप उसके चिट काट काट के रखते हो अब मेरे को एक बात हता हो क्या करोगे उसका समोसा खाओगे आप 20 तीस दिन पहले एक्जाम के मेंस किया प्री कि आप चिट पढ़ आपके priority के लग होती है आपको GS पढ़ना होता है option पढ़ना होता है वह हमें लगता है हम satisfaction के लिए रखते है बट उसका कोई मतलब नहीं होता है यह चीज़े दिहान रखना last में आपको focus करना है जब आप syllabus पता हो आप habit बनाओ सबसे पहले कि आपको सिप पढ़ना है पढ़ चीज़े click कर पा रहे हो तो फिर आप उसके notes बनाओ notes कैसे बनाओगे कोई example मिला सिफ example लिख लेना है एक article आपने पढ़ा किसी से related बस example जैसे use करो आप SM use कर सकते हो आप GS में use कर सकते हो आप कोई editorial पढ़ रहे हो आप उसके 2-3 point निकाल लिया 2-3 point समझ लिया कोई specific point है जिस इसे autonio getress है जो भी नाम है उनका तो रहने कुछ UN reform पर कुछ रखें तरीके बताए 5-6 method बताए तब वह चीज़ यूनिक है वह आप 5-6 पूरा उतार लो कि जब भी UN reform के बात होगी उनका नाम लगा कि आपनी 5 point लिख दो हमेशा के लिए हो गया जब भी आप attempt होगी तो य यह चीज़ें आप आप यह चीज़ें करते हो निउस्पेपर में निउस्पेपर में perfection की तरह मजाओ यह यह basic चीज़ें नौ एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जैसे बहुत साई लोग को दिक्कत होती है निउस्पेपर पढ़ने में समझने में तो आप editorial देख सकते ह मेरे टाइम पर मैं सुमित सरका देखता था only is करके जो editorial आता था वाजी राम का analyst काफी अच्छा है hand out उनका काफी अच्छा है यह बहुत सारे coaching अलग-अलग चलाते है जो भी आपको लगता है आप उसको follow कर सकते हो पहली चीज़ अगर आपको दिक्कत हो रही है लेकिन उस be aware that is very very important मंतली मैगजिन से आप पढ़ते हो ठीक है लेकिन आपको newspaper पढ़ते रहना चाहिए आपकी habit बनी रहनी चाहिए बहुत सारी चीज़ें ऐसे आती है प्लस आप editorial अगर आपको detail में नहीं समझा रहा है editorial देख लो वहां से दो-चार point उतार लो चीजों को रटना नहीं ये newspaper में हर चीज मेमराइज नहीं करना है हम artificial intelligence नहीं है हम इंसान है भूल जाते हैं तो force नहीं करना पुछ नहीं करना अपने आपको बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना कि आपको चीज़े याद नहीं रहती time जा रहा है उसको slowly gradually कम करने के कोशिश करो पढ़ो और जान जाएगा तु अपने आप time के हिसाब से आद आ जाएगा भूल भी जाएगा तो दुबारा फिर आर्टिकल आता है एक आर्टिकल साल में बहुत बारी रिपीट होते रहते हैं एडिटोरियल एक आप पढ़ रहो तो उसके दो तीन पॉइंट होते हैं चार पॉइंट मैक्स सूचनी की छमता बढ़ाओ थोड़ा रीजनिंग बढ़ाओ अपना परस्पेक्टिव चेंज करो माइंडसेट चेंज करो लेफ्ट राइट कुछ नहीं होता मतब कैसे भी आर्टिकल होगा आप अपना थोड़ा सा फिल्टर कर सकते हो ऐसा नहीं होगा कभी कि आपको लगत सूर्सें इंफॉर्मेशन के तो आपसे पढ़ो चीजे समझो सीखो फिर बाद में फिल्टर आउट करना अपने फॉर्ट प्रॉसस को डेवलब करना है और मैंने लास्ट में बोला कि अगर इन सब चीजों में आपको दिक्कत हो रहे तो न्यूस्पेपर के साथ साथ आप म पेंसे पश्च नहीं करना फिर से में रिपीट करूंगा एक्जामपा सिधा क्लेक्ट करो न्यूस्पेपर से ग्जामपल बहुत मिलता है और को मिलता है तो वह सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती एक्जांपल पर फोकस करना और एडिटोरियल और पर थोड़ा बहुत आर्गुमेंट देखते रहो चीज़े कैसे चेंज हो रही कैसे समझ रहो नियूस पेपर का आपको रिजल्ट चार से छे महीने बाद दिखने को मिल करना है समझने फोकस करना है आम आदमी की तरीके से पढ़ना है बाकी चीज़े आप यूपीस से से लेटेट पड़ो लेकिन हासले बस पता होना चाहिए ताकि आप लिंक करते पाओ कि यहां ठीक है यह चीज़ें यहां से रिलेटेट है तो जल्द ही अभी यूपी PCS